Hello students, good morning all of you. आज हम लोग यहाँ पर एक नया टॉपिक कवर करने जा रहे हैं जिसमें हम लोग प्रमुख वन्य जीव संरक्षण योजना जो कि वाइल्ड कंजर्वेशन प्रोजेक्ट्स होते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो इसमें क्या चीज़ें होती है जो हमें याद रखनी होती है, जैसे कि गिद्ध को संरक्षण दिया गया, जैसे कोई टाइगर को संरक्षण दिया गया तो कहाँ पर हमारे टाइगर प्रोजेक्ट्स हैं, कितनी योजना है भारत सरकार द्वारा, उनको कितना राशि आवंटित की गई, ये सारी चीज़ें आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले। तो कंप्लीट आज हम इंडिया की जितनी भी प्रमुख वन्य जीव संरक्षण योजना है इनके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बाघ योजना टाइगर प्रोजेक्ट के बारे में देखने वाले हैं। भारत में जो टाइगर योजना है, जो बाघ परियोजना है, ये एक अप्रैल 1973 को इसका शुभारंभ हुआ था और आपको अभी अभी पता होगा 29 तारीख जो अभी निकली है 29 जुलाई को टाइगर डे के रूप में यहाँ पर मनाया जाता है। तो भारत में 1 अप्रैल 1973 को बाघ परियोजना का शुभारंभ हुआ था और इसका उद्देश्य क्या है, बाघों की गिनती करके जितनी भी उनकी संख्या कम पड़ती जा रही है उसको रोकना यहाँ पर मेन टारगेट, मेन लक्ष्य रखा गया है, ताकि क्या हो, पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखा जाए और उनकी संख्या में वृद्धि करना ही यहाँ पर बाघ परियोजना टाइगर प्रोजेक्ट का लक्ष्य है। अभी अभी एक न्यू स्कीम आई थी, ये एक नई स्कीम लाई गई है कि जहाँ पर भी जितने भी टाइगर प्रोजेक्ट्स, जहाँ पर भी ये परियोजना चल रही है, हर जगह सीसीटीवी कैमरा लगाया जाएगा और हर जगह बाघों की संख्या को काउंट किया जाएगा। तो सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पर ये देखने को मिला, सबसे बड़ा बेनिफिट ये हुआ कि अब टाइगर की संख्या उतनी कम नहीं हो रही है पिछले वर्षों से यदि कंपेयर किया जाए, क्योंकि यहाँ पर जो तस्करी की जाती थी वो कम्प्लीटली यहाँ पर बैन हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर पूरा ध्यान रखा जाता है एक एक टाइगर का, हर एक चीज़ का यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से ध्यान रखा जाता है। एक्शन टाइगर प्रोजेक्ट क्या है, तो विश्व के कई वन्य जीव संगठनों ने बाघ के अस्तित्व को बचाने के लिए यह योजना शुरू की है। ये योजना कहाँ से शुरू हुई है, सरिस्का अभ्यारण्य जो कि राजस्थान में है, वहाँ से बाघों की मौजूदगी जो है वहाँ पर देखी गई है और लगभग इस योजना को फिर बारह ही देशों में अलग-अलग तरीके से लागू किया गया। इस प्रोजेक्ट को जो कि सरिस्का राजस्थान में लागू किया गया था, बहुत सक्सेसफुली इसने वर्क किया, तो अलग बारह देशों में भी इस योजना को लागू किया गया। किसे, एक्शन टाइगर प्रोजेक्ट को, क्योंकि बाघों की संख्या को बचाना अभी यहाँ पर मेन लक्ष्य हमारा बन चुका है। अगले पॉइंट की बात करते हैं, गिद्ध संरक्षण योजना वल्चर कंजर्वेशन प्रोजेक्ट की यदि हम लोग बात करें तो देखो गिद्ध की संख्या धीरे-धीरे कम पड़ती जा रही है। तो गिद्ध के संरक्षण के लिए हरियाणा वन विभाग तथा बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के बीच में एक सहमत पत्र पर 2006 में हस्ताक्षर किया गया था, जिसमें गिद्धों की जो गिद्ध हो रहे हैं इनकी मृत्यु का कारण क्या है, ठीक है, इसका कारण का ये पता लगा। एक रिपोर्ट में ये चीज़ सामने आई कि गिद्धों की जो मृत्यु है इनका कारण पशुओं को दी जाने वाली डाइक्लोफेन दवा बताया है। पशुओं को जो डाइक्लोफेन दवा दी जाती है फिर उन पशुओं को जो गिद्ध खा लेते हैं उसकी वजह से इन गिद्ध की मृत्यु हो रही। तो ये सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर हमारे सामने निकल कर आई थी, ठीक है। तो ये गिद्ध परियोजना के बारे में हो गई। अब गिर सी परियोजना के बारे में देख लेते हैं। हम लोग देखते हैं कि गिर के वन जो है वो गुजरात में है, तो गिर सिंह परियोजना भी गुजरात से संबंधित है। गुजरात के जूनागढ़ में 1412 वर्ग किलोमीटर में विस्तृत यह एक उद्यान है जहां पर शेर पाए जाते हैं। गिर अभ्यारण्य को वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। अब हम लोग बात करते हैं हाथी परियोजना। एक बार सारी योजनाएं हम लोग पढ़ लेते हैं, उसको एक बार और करके हम लोग यहाँ पर रिवाइज कर लेंगे। एलिफेंट प्रोजेक्ट की यदि हम लोग बात करें तो हाथी दांत की अधिक कीमत होने के कारण अवैधानिक तरीके से या फिर हाथियों के दांतों की यहाँ पर तस्करी की जाती है, इनका शिकार किया जाता है, जिसकी वजह से इनकी संख्या में बहुत ही भारी गिरावट आ रही है। तो सरकार ने क्या किया है, सात दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को झारखंड के सिंहभूमि जिले में इस परियोजना की शुरुआत की थी। क्या हमें हाथियों का संरक्षण करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। तो कब किया गया था? सात दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। अगली बात करते हैं कस्तूरी मृग परियोजना की, फिर थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर रिवाइज कर लेंगे, फिर नई परियोजनाओं के बारे में हम लोग देखेंगे। तो देखो कस्तूरी मृग परियोजना जो है, कस्तूरी मृग क्यों प्रसिद्ध है? इसके औषधीय गुणों और उसका जो औषधीय गुण रहता है, इसकी जो सुगंध रहती है, इसके कारण से इसका बहुत ही ज़्यादा शिकार किया जाता है। ठीक है, अब इसका रिजल्ट ये देखने को मिला कि अब ये विलुप्त होने वाले हैं, इतने कम हो गए हैं तो ये अब वे विलुप्त होने वाले हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पर क्या किया गया, ये देखो International Union for Conservation of Nature के सहयोग से उत्तराखंड का जो केदारनाथ अभ्यारण्य है, इसमें 1970 के दशक में यह परियोजना शुरू की गई थी, जहां पर कस्तूरी मृग जो होते हैं उनका संरक्षण करने का कार्य किया जाता है। और कस्तूरी मृग के लिए शिकार देवी अभ्यारण्य जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है और बद्रीनाथ अभ्यारण्य जो कि उत्तराखंड में स्थित है की स्थापना की गई और वहाँ पर कस्तूरी मृग का संरक्षण किया जाता है। ठीक है, तो ये हमारी हो गई कस्तूरी मृग परियोजना, मस्क डियर प्रोजेक्ट। तो चलिए एक बार और हम सारी परियोजनाओं को रिवाइज कर लेते हैं, फिर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पर देखा बाघ परियोजना, टाइगर प्रोजेक्ट के बारे में, क्योंकि यहाँ पर मेन हमारे लिए सन है, क्योंकि बाघ परियोजना तो हमें ये चीज़ तो समझ में आ जाएगी कि टाइगर से रिलेटेड है, पर इसकी शुरुआत कब हुई थी, किस राज्य में हुई थी, ये यहाँ पर जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए, तो बाघ परियोजना शुरुआत कब हुई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को। पहली बात तो आप ये याद रखेंगे। दूसरी, बाघ परियोजना बाघों को संरक्षित करने, बाघों की संख्या को कम होने से रोकने का एक सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण कदम है। तो बाघ परियोजना के बारे में आप इतना सा याद रख सकते हैं। अगला पॉइंट है एक्शन टाइगर्स प्रोजेक्ट। तो ये राजस्थान का जो सरिस्का वन्य जीव अभ्यारण्य है वहाँ पर शुरू की गई थी, क्योंकि ये सक्सेसफुली बहुत अच्छे से लॉन्च की गई थी, तो अलग भारत के अलावा बारह देशों में इसे अप्लाई किया गया है। गिद्ध संरक्षण परियोजना, गिद्ध को संरक्षित करने के लिए, क्योंकि ऐसी सिचुएशन आ गई थी जहाँ पर गिद्ध की संख्या अचानक से कम होती जा रही थी, गिद्ध मरते जा रहे थे, तो फिर यहाँ पर क्या हुआ, हरियाणा वन विभाग और बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी के बीच में एक हस्ताक्षर हुआ, एक एमओयू साइन किया गया। फिर ये देखा गया 2006 में हस्ताक्षर साइन हुआ था, इसमें एनालिसिस किया गया, इसमें चेक किया गया कि गिद्ध की संख्या कम क्यों हो रही, तो पता चला जब हम पशुओं को दवा देते हैं डाइक्लोरोफेन, तो उसकी वजह से यहाँ पर गिद्ध की मृत्यु हो रही है।
अगले पॉइंट की बात करते हैं गिर सिंह परियोजना। तो गिर सिंह परियोजना गिर गुजरात में है, तो गुजरात के जूनागढ़ में चौदह हज़ार चौदह सौ बारह वर्ग किलोमीटर में विस्तृत यह एक उद्यान है जहां पर शेर पाए जाते हैं। और गिर अभ्यारण्य को उन्नीस सौ तिहत्तर में राष्ट्रीय अभ्यारण्य का दर्जा, राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा यहाँ पर, नेशनल पार्क का दर्जा यहाँ पर दिया गया है। हाथी परियोजना कहाँ पर शुरुआत हुई थी? झारखंड का जो सिंहभूमि है, इस परियोजना की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे दिसंबर में की गई थी। सात दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को इस परियोजना की शुरुआत की गई थी, क्योंकि हाथियों के दांतों की तस्करी के लिए लोग जो है हाथियों की हत्या कर देते थे, उनको मार देते थे, तो इसको रोकने के लिए इस परियोजना की शुरुआत सबसे पहले सात दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को झारखंड में की गई थी। अगली बात करते हैं कस्तूरी मृग परियोजना की। तो कस्तूरी मृग जो होता है उसके औषधि गुण के कारण और दिखने में काफ़ी सुंदर होता है, इसके लिए इसका शिकार किया जाता है। तो यहाँ पर International Union for Conservation of Nature के सहयोग से उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य जो है वहाँ पर उन्नीस सौ सत्तर में इस योजना की शुरुआत की गई थी। शिकारी देवी अभ्यारण्य और बद्रीनाथ अभ्यारण्य उद्यान ऐसे हैं जहाँ पर कस्तूरी मृग को संरक्षित किया जाता है। अगली परियोजना की यहाँ पर बात करते हैं। अगली परियोजना है हमारी हंगुल परियोजना, हंगुल प्रोजेक्ट। हंगुल एक तरीके का यहाँ पर बोल सकते हैं रेनडियर की प्रजाति है। यूरोपियन रेनडियर प्रजाति का यह हिरण वर्तमान में केवल दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में आपको देखने को मिलेगा और इसके संरक्षण एवं प्रसार हेतु वर्ष उन्नीस सौ सत्तर में ही हंगुल परियोजना शुरू की गई थी। आपको पता है जब सांता क्लॉज आते हैं तो वो रेनडियर पर बैठकर आते हैं, ठीक है, तो ये वही रेनडियर है और भारत में सिर्फ ये दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जो है यहाँ पर देखने को मिलता है, तो इसको बचाना, इसका संरक्षण करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस प्रकार से ये हंगुल परियोजना का निर्माण यहाँ पर किया गया। कब किया गया? उन्नीस सौ सत्तर में किया गया। अगला हम लोग देखते हैं लाल पांडा परियोजना, रेड पांडा परियोजना। यह पूर्वी हिमाचल प्रदेश में 1500 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। अरुणाचल प्रदेश में कैट बियर के नाम से, देखो थोड़ा भालू जैसा दिख रहा है लेकिन शेप में ये बिल्ली जैसा है, तो इसे कैट बियर के नाम से जाना जाता है। इनकी संख्या अचानक से कम पड़ती जा रही है। तो उन्नीस सौ छियानवे में विश्व प्रकृति विधि के सहयोग से पद्मजा नायडू हिमाचल जंतु पार्क जो है, एनिमल पार्क जो है, वहाँ पर लाल, लाल पांडा जो है, रेड पांडा जो है, उसको संरक्षित करने की योजना की शुरुआत की गई। कहाँ पर की गई? हिमाचल प्रदेश का जो जंतु पार्क है, पद्मजा नायडू पार्क, जंतु पार्क, एनिमल पार्क, वहाँ पर इसको संरक्षित करने की शुरुआत की गई है। अगला हम लोग देखते हैं मणिपुर थामिन परियोजना। तो लोकटक झील के दक्षिण पूर्वी भाग में पाए जाने वाले विश्व के इस दुर्लभ स्तनधारी जंतु के संरक्षण हेतु उन्नीस सौ सतहत्तर में मणिपुर थामिन परियोजना का शुरुआत की गई थी। ठीक है, अगले की बात करते हैं, अगले पॉइंट की बात करते हैं गेंडा परियोजना।
चलिए अगले पॉइंट की बात करते हैं, राइनो की बात करते हैं, गेंडा परियोजना की बात करते हैं। अच्छा, जो ये थामिन है, अभी अपन ने पढ़ा मणिपुर थामिन परियोजना, ये भी बिल्कुल हिरण जैसा ही दिखता है, पर हिरण की अलग प्रजाति, जैसे कि हम लोगों ने हंगुल अभी देखा, रेंडियर अभी देखा कि ये थोड़ा अलग होता है, नॉर्मल हिरण से अलग होता है। फिर हमने देखा कस्तूरी मृग होता है, नॉर्मल हिरण से अलग होता है। वैसे ही थामिन भी हिरण की ही एक प्रजाति है, काफ़ी दुर्लभ प्रजाति है, सिर्फ मणिपुर की जो लोकटक झील है उसके आसपास के इलाकों में ही आप थामिन हिरण को यहाँ पर एड डियर इसको बोला जाता है, इसको यहाँ पर देख पाएंगे। ठीक है, तो इसके संरक्षण के लिए भी उन्नीस सौ सतहत्तर में परियोजना की शुरुआत की गई थी। अगला हमारा ये जो गेंडा परियोजना है, केवल भारत में पाया जाने वाला, सबसे बड़ी बात केवल भारत में पाया जाने वाला एक सींग वाले गेंडे का अंतर्राष्ट्रीय बाजार में काफ़ी कीमत होती है। तो यहाँ पर इसका अवैध शिकार किया जाने लगा क्योंकि इससे बहुत ही ज़्यादा उत्तेजना वाली औषधियाँ बनाई जाती थी। ठीक है, इसलिए क्या हुआ, इसका अवैध शिकार होने लगा, इसकी संख्या कम पड़ने लगी। तो उन्नीस सौ सत्तासी में गेंडा परियोजना की शुरुआत की गई क्योंकि ये सिर्फ भारत में पाया जाता है और इससे काफ़ी औषधियाँ बनती है, तो यहाँ पर इसका अवैध शिकार होने लगा। तो इसको रोकने के लिए उन्नीस सौ सत्तासी में गेंडा परियोजना की शुरुआत की गई। आपने सुना होगा रोहित फॉर राइनो एक प्रोजेक्ट शुरू किया था रोहित शर्मा ने, क्रिकेटर ने, इन राइनो इन गेंडा को बचाने के लिए। ठीक है, तो ये चीज़ आप इसके अंदर ऐड करेंगे। अगला हम लोग देख रहे हैं कछुआ संरक्षण परियोजना, टर्टल कंजर्वेशन प्रोजेक्ट क्या बताता है, तो ऑलिव रिडले जो है ओडिशा के समुद्र तट पर पाए जाने वाले कछुए होते हैं। कीमती दवाओं में इनका प्रयोग होने के कारण इनकी संख्या में बहुत ही अधिकता से गिरावट देखने को मिली, जिसकी वजह से क्या हुआ, ओडिशा सरकार ने उन्नीस सौ सत्तासी में उन्नीस सौ सत्तासी में कटक जिले में भीतरकनिका जो वन्यजीव अभ्यारण्य है वहाँ पर इसके संरक्षण की परियोजना को प्रारंभ किया। कछुए की कौन सी प्रजाति है? ऑलिव रिडले, ओडिशा के समुद्र तट पर पाए जाने वाले कछुए की प्रजाति है। इसका प्रयोग कीमती दवाओं को बनाने में किया जाता है, तो वही अवैध शिकार इनका होने लगा। ठीक है, तो इसको रोकने के लिए उन्नीस सौ सत्तासी में कटक जिले का जो भीतरकनिका है वहाँ पर इसके संरक्षण की परियोजना प्रारंभ की गई। आप चाहे तो देख सकते हैं ये इस तरीके का होता है। अगला क्रोकोडाइल ब्रीडिंग प्रोजेक्ट, घड़ियाल प्रजनन परियोजना। तो देखो यहाँ पर घड़ियालों के प्रजनन की बात की गई है। तो घड़ियालों की गिरती हुई संख्या, जो क्रोकोडाइल्स होते हैं उनकी गिरती हुई संख्या को देखते हुए वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत सरकार ने संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि U N D P United Nation Development Programme की सहायता से ओडिशा का ही टीकरपाड़ा स्थान में घड़ियाल प्रजनन योजना का शुभारंभ किया था, जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा घड़ियाल जो क्रोकोडाइल्स है उनको जन्म दिया जाएगा ताकि इनकी संख्या जो कम हो रही है उसको रोका जा सके। ठीक है, चलिए, तो आज हमने यहाँ पर कुछ परियोजनाओं के बारे में पढ़ा है। वैसे तो बहुत सारी होती है, लेकिन हमने इंपॉर्टेंट जो हमेशा ही आपसे एग्जाम में पूछी जाती है उनके बारे में डिस्कस किया है। आई होप कि ये सेशन आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा होगा। मिलते हैं कल सुबह के छः बजे वाले सेशन में, ठीक है। आपकी ये डेली क्लास जो है पाँच बजे अपलोड हो जाती है, पाँच ए एम पर। अब यदि आप जल्दी उठने की हैबिट रखते हैं, आप आदी हैं जल्दी उठने के, तो आप पाँच बजे उठकर सीधे ही ये क्लास देख सकते हैं, ताकि सुबह से ही आपके पढ़ने की एक अच्छी शुरुआत यहाँ पर हो सके। और यदि आप कोई भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, सी डी पी, इंग्लिश, बाल विकास, पर्यावरण, मैथ्स, कोई भी कोर्स यहाँ पर ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में जाकर हमारे कोई भी कोर्स को आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। Thank you for watching this session.